नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल stocks education में। दोस्तों, इस चैनल में मैं हमेशा कोशिश करता हूं कि आपको छोटी से छोटी वीडियो प्रोवाइड करूं जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपको सेलेक्टेड करके दे सकूं, जिससे आपका भी टाइम बचे और आप ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन गेन कर सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को और देखते हैं आज का हमारा कौन सा स्टॉक है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं prismx global venture limited. तो अगर इस कंपनी की ग्रोथ की बात करें तो एक साल के अंदर इसने हजार परसेंट से ज़्यादा का रिटर्न ऑलरेडी दे दिया है और अभी भी यह कंपनी अपने अपर सर्किट पे चल रहा था, लेकिन आज से इस कंपनी में आपको लोअर सर्किट लगता हुआ दिख गया था। यानी कि अगर आज के लो की बात करें तो इस कंपनी ने अपना लोअर सर्किट बनाया था, लेकिन क्लोज होते होते ये थोड़ा सा ऊपर निकल आया है। तो ऐसे में जो लोग इस शेयर को होल्डिंग लेकर चल रहे हैं उन्हें क्या करना चाहिए और जो लोग खरीदारी की सोच रहे हैं उन्हें कहां पे बाई करना चाहिए, कंप्लीट डिटेल की बात करेंगे। वीडियो में लास्ट तक बने रहे, कोई भी पार्ट मिस ना करें। आप देखेंगे इस कंपनी का 52 वीक लो हुआ करता था दस रुपए अस्सी पैसे का, इस कंपनी ने अपना हाई बनाया था एक सौ छियालीस रुपए का। तो देखते हैं इस कंपनी का और डिटेल क्या बनता है। दोस्तों अगर इस कंपनी के पिछले पांच सालों के चार्ट की बात करें तो जिस हिसाब से यह कंपनी मूवमेंट करते हुए आगे बढ़ा है, आप देखेंगे काफी कमाल का आपको तेजी देखने को मिल गया है। जब 2020 में पूरा का पूरा Stock Market क्रैश हो रहा था उस टाइम इस कंपनी ने अपना लो बनाया था पांच रुपए पचपन पैसे के पास का, और उसके बाद से यह कंपनी एक डेढ़ सौ रुपए के पास पहुंच चुका है। अगर आप ग्रोथ का अंदाजा लगाना चाहते हो तो आप खुद ही कैलकुलेट करके देख सकते हैं कि इस कंपनी में कितनी तेजी आपको देखने को मिला है। तो देखते हैं इस कंपनी का और डिटेल क्या बनता है, शॉर्ट टर्म में यह कंपनी कैसे रिएक्ट करता है। उस सबसे पहले इस कंपनी के आज के मूवमेंट की बात कर लेते हैं। आप देखेंगे इसका जो लोअर सर्किट पॉइंट था वो था एक सौ अड़तीस रुपए तीस पैसे का, और इस कंपनी ने आज अपना लो भी बनाया एक सौ अड़तीस रुपए तीस पैसे पे, यानी कि बीच में यह कंपनी अपने लोएस्ट पे गया था लेकिन संभलते हुए ऊपर आकर जाकर क्लोज हुआ है। अगर इस कंपनी के रिटर्न की बात करें तो एक महीने में इस कंपनी ने आपको अड़तीस परसेंट के आसपास का रिटर्न दिया हुआ है, जबकि अगर एक साल की बात करें तो आप देखेंगे एक हजार दस परसेंट का रिटर्न आपको देखने को मिल जाएगा। कि अगर इस कंपनी के पीई की बात करें तो तीन सौ दस का पी चल रहा है, जो कि काफी ज्यादा कॉस्टली हो चुका है, क्योंकि अगर sector पीई की बात करें तो sixty point seventy two percent का आपको देखने को मिल जाएगा। तो अगर इस कंपनी के मार्केट कैप की बात करें तो कंपनी बहुत बड़ी नहीं है, चार सौ तेरह करोड़ का इस कंपनी का मार्केट कैप बनता है। तो देखते हैं इस कंपनी का और डिटेल क्या बनता है। दोस्तों जो लोग शॉर्ट टर्म के लिए इंटर हुए हैं या फिर जो लोग लॉन्ग टर्म के लिए इंटर हुए हैं उन्हें क्या करना चाहिए देख लेते हैं। सबसे पहले शॉर्ट टर्म वालों को क्या करना चाहिए। दोस्तों अगर इस कंपनी के सपोर्ट लेवल की बात करें जो कि काफी क्लोज सपोर्ट लेवल बनता है एक सौ पैंतीस रुपए का, अगर यह कंपनी वहां पर सपोर्ट लेकर अगेन बाउंस बैक करता है इस कंपनी में आपको फिर से काफी अच्छी खासी तेजी देखने को मिल सकता है। लेकिन अगर यह कंपनी वहां से करेक्ट होकर और ज्यादा नीचे जाने की कोशिश करता है तो फिर एक सौ रुपए के पास जा सकता है। तो अगर आपको अपना स्टॉप लॉस लगाकर आगे के लिए कंटिन्यू करना है तो आप चाहे तो 112 से 115 रुपए के बीच में अपना स्टॉप लॉस लगाकर कंटिन्यू कर सकते हैं इस कंपनी को। हाँ, यह कंपनी में गिरावट आया क्यों? क्योंकि दोस्तों यह कंपनी कुछ ज़्यादा ही भाग चुका था तो प्रॉफिट बुकिंग आपको देखने को मिला है, इसीलिए इस कंपनी में इतनी भारी आपको गिरावट देखने को मिल रहा है। तो क्या इस कंपनी को सेल करके निकलना बेटर होगा? तो दोस्तों आप चाहे तो बीच में थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग करके चल सकते हैं, क्योंकि यह कंपनी अगर यहाँ से करेक्ट होकर नीचे जाता है तो एक सौ रुपये तक जाने के चांसेस हो जाएंगे। लेकिन अगर यह कंपनी उस लेवल को तोड़कर उसके भी नीचे जाता है तो फिर नब्बे से लेकर चौरानवे रुपये तक का सपोर्ट आपको देखने को मिल जाएगा इस कंपनी में, जो कि अगला सपोर्ट लेवल बनता है। अगर यह कंपनी उस लेवल तक जाता है तो फिर आपको एक बाइंग की अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी, तो आप चाहे तो बाइंग करके चल सकते हैं। जो लोग लॉन्ग टर्म के लिए अगर खरीदारी किए हैं वो चाहे तो अपना कंटिन्यू कर सकते हैं अपने प्लानिंग के अकॉर्डिंग। तो जो लोग इस शेयर को बाई करना चाहते हैं उन्हें कहाँ पे बाई करना चाहिए? अगर आप शॉर्ट टर्म के लिए इंटर होना चाहते हैं तो सबसे पहले इस कंपनी का एक लोएस्ट प्राइस बन जाने दे, यानी कि इस कंपनी का एक सपोर्ट लेवल बन जाने दे, उसके बाद इस शेयर को बाई करना स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए बाई करना चाहते हैं तो आप चाहे तो अपने कैपिटल को तीन से चार पार्ट में डिवाइड कर लें, उसके बाद बाई कर सकते हैं। पहला आपको लगाना है एक सौ सात रुपए के पास में अगर यह कंपनी आता है। अगर यह कंपनी इस लेवल तक नहीं आता तो फिर आप चाहे तो एक सौ अठारह से एक सौ बीस रुपए के पास में भी बाई करके चल सकते हैं पहला इंस्टॉलमेंट। दूसरा आपको लगाना है एक सौ सात रुपए के पास में और तीसरा लगाना है नब्बे से चौरानवे रुपए के पास में। तो अगर यह कंपनी नब्बे चौरानवे तक नहीं जाती, अगर एक सौ सात पे ही बाउंस बैक कर जाता तो आपको ऑलरेडी दो इंस्टॉलमेंट मिल चुका होगा, तो आपको काफी अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिलेगा। लेकिन दोस्तों कंपनी काफी ज्यादा छोटी है, इस बात का जरूर ध्यान रखें, तो इसमें रिस्क भी उतना ही ज्यादा है। तो अगर आप रिस्क लेना चाहते हैं तभी इस शेयर को बाई करें, नहीं तो किसी अच्छे सेफ स्टॉक के साथ आप जा सकते हैं। सबसे पहले इस कंपनी काफी छोटी है और कंपनी की ग्रोथ काफी ज्यादा है, तो इस कंपनी में रिस्क भी उतना ही ज्यादा है, इस बात का जरूर ध्यान रखें। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.